Sorabji भी हमारे साथ बने हुए हैं, उनसे भी समझते हैं कि एसयूवी का ये जो ट्रेंड दिख रहा है, ये एक्चुअली एसयूवी क्रेज जो बोले इंडिया में, ये कितना मीनिंगफुल है और कितना बड़ा हो सकता है। Welcome to ET Now Swadesh mister Homarz. सबसे पहले आपसे समझना चाहेंगे ये uh, कि what is it all about, आपको क्या लगता है कि एसयूवी का क्रेज, हम डेटा भी दिखा रहे हैं कि 2026 तक Market कैप बहुत बड़ा इंपैक्टफुल हो जाएगा एसयूवी कार्स के साथ ही, आप किस तरह से एसयूवी का क्रेज देख रहे हैं इंडिया में?
देखिए, एसयूवी क्रेज ये तो जो आ रही है तो कुछ सारे रीजंस हैं। पहली रीजंस है ये तो जो एसयूवी की रोड प्रेजेंस जो है that is very very good, क्योंकि आजकल जो uh, लोग गाड़ी खरीदते हैं उनको थोड़ा डिजाइन के बारे में they are looking for a strong design. तो आई थिंक एसयूवी की जो डिजाइन है, रोड प्रेजेंस है और फिर प्रैक्टिकलिटी भी है, वो तो uh, दूसरे बॉडी स्टाइल से बेटर है। मतलब जो सेडान और हैचबैक उनके जो इतने रोड प्रेजेंस नहीं होती है, और आजकल जो लोग खरीदते हैं उनको थोड़ा स्टेटस, थोड़ा फ्लैश, आज ये तो इंस्टाग्राम की एज है, तो in this Instagram age everyone wants to you know be a little bit more outgoing. और फिर एक और चीज है कि हमारे रास्ते जो है वो तो बहुत खतरनाक भी है, बहुत खड्डे भी हैं, स्पीड ब्रेकर्स है, और SUVs की ग्राउंड क्लीयरेंस जो है बहुत ये ऊंचाई है जो ग्राउंड क्लीयरेंस में, ये तो अपने रोड पे तो कुछ प्रॉब्लम नहीं देती है, क्योंकि main thing is speed breakers also. आजकल बहुत सारे गाड़ी स्पीड ब्रेकर्स नहीं पार सकते हैं क्योंकि वहाँ अंडर बॉडी स्क्रेप हो जाती है, ये प्रॉब्लम नहीं होता है SUVs में। और दूसरी चीज है कि बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि पुराने जो SUVs थे उनका जो ड्राइविंग था बहुत रफ था, आसान नहीं था गाड़ी चलाने के लिए। आजकल तो गाड़ियों बहुत इजी है, और आजकल की SUV is as easy to drive as a sedan और अ हैचबैक। तो ये सब जो रीजंस है इसलिए तो अभी एसयूवी का क्रेज तो बढ़ते रहते हैं।
और बस फिर यही मेरे को पता करना है आपसे कि कौन सी कंपनी इस समय SUVs के अंदर ज़्यादा अच्छी कर रही है और आगे चल के किसका Market गेन बढ़ सकता है।
आजकल तो सारे कंपनी एसयूवी में एसयूवी में तो they entered over here. जो कंपनी एसयूवी में नहीं है, नोटेबली मारुति और होंडा, यहाँ तो उनका थोड़ा Market शेयर लॉस हो गया। तो सब दूसरे कंपनी एसयूवी में तो कुछ कुछ मॉडल है उनके। Uh, सिर्फ मारुति अभी तो शुरू हुई है ग्रैंड विटारा के साथ और न्यू ब्रेजा, लेकिन वो थोड़ा लेट आई एसयूवी पार्टी को, तो इसलिए मारुति ने भी थोड़े market share, they've lost market share. और होंडा भी SUVs नहीं थी इनके पास, uh, सिर्फ सेडान और, uh, और हैचबैक तो और, और कॉम्पैक्ट सेडान। तो अभी होंडा भी उसने प्लान्स बताया है कि 2023 में नई एसयूवी लॉन्च करने वाले हैं, लेकिन they've lost a lot of market share. जो गेन हुआ है तो इज कोरियंस किया एंड ह्युंडई और टाटा ने भी तो बहुत अच्छी परफॉर्मेंस की SUVs में। Nexon is the number one selling SUV, क्योंकि नेक्सॉन में सब सारे पावर ट्रेन्स आते हैं, पेट्रोल है, डीजल है और अभी ईवी भी है। और Nexon is number one EV in India, उनका मार्केट शेयर करीब अस्सी नब्बे परसेंट है अभी ईवी की मार्केट शेयर। तो I think these are the the winners. अभी महिंद्रा ने भी तो नई स्कॉर्पियो लॉन्च हुई है, तो एक लाख बुकिंग्स मिली आधे घंटे में। तो ये जो SUV craze, it's an indication of the SUV craze. और अभी महिंद्रा भी तो I think with their three models बहुत सक्सेसफुल है, वो तो भी अभी मार्केट शेयर बढ़ने वाले हैं।
ऑलराइट, तो uh, कई सारे कंपनियाँ और स्पेशली वर्टिकल्स की भी बात कर रहे हैं, मॉडल्स की भी, वेरिएंट्स की भी बात कर रहे हैं यहाँ पर। Uh, बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया सौरबाज हमसे बात करने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया आज समय देने के लिए और ये एनालिसिस अपना व्यू हमसे शेयर करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपको। तो एसयूवी जिसका मार्केट क्रेज, जिसका क्रेज इंडिया में बढ़ता चला जा रहा है और 2025-26 तक तो ये मार्केट शेयर भी सिग्निफिकेंटली बढ़ जाएगा। ये एक खास रिपोर्ट भी हम आपसे शेयर कर रहे थे।